हेलो दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज की नई जानकारी की तरफ। होली की कथा उनतालीस लाख वर्ष पहले से मनाई जा रही है होली। इन कथाओं से मिलता है साक्ष्य। आज देश भर में ज़्यादातर जगह होली का दहन किया जाएगा, लेकिन होली कब से मनाई जा रही है, यह सवाल तो आपके मन में ज़रूर आया होगा। क्या आप यह जानते हैं? यह जानना वाकई दिलचस्प है कि होली आज से उनतालीस लाख वर्ष पहले, यानी रामकृष्ण के काल से भी पहले सतयुग से मनाई जा रही है। एक युग जिसके साथ प्रायः सब कुछ खत्म हो जाता है, होली उसे पार कर भी दूसरे युगों में प्रवेश करते हुए कलयुग में भी न सिर्फ हमारी खुशियों का कारण है, बल्कि यह संदेश देने में भी सक्षम है कि हर बुराई का अंत निश्चित है। सतयुग की सबसे पुरानी और प्रचलित कथा, होली मनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई, इस प्रश्न पर ज्योतिषाचार्य कहते हैं, इस बारे में कई कथाएं प्रचलित हैं, किंतु सबसे पुरानी और प्रचलित कथा सतयुग है। ऐसे में कह सकते हैं कि होली सतयुग से मनाई जाती है। वह आगे कहते हैं, चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग। हमारे शास्त्रों में एक युग लाखों वर्षों का बताया गया है। सतयुग करीब सत्रह लाख अट्ठाईस हजार वर्ष, त्रेता लगभग बारह लाख छियानवे हजार वर्ष, द्वापर युग आठ लाख चौंसठ हजार वर्ष तक, तो कलयुग चार लाख बत्तीस हजार वर्ष का होना है। इस हिसाब से गणना कहती है कि होली उनतालीस लाख वर्ष पहले सतयुग से मनाई जा रही है। तब भगवान ने नरसिंह अवतार लिया था और हिरण्यकश्यप का वध किया था। ज्योतिषाचार्य के अनुसार त्रिदेव इस सृष्टि का संचालन करते हैं। ब्रह्मा सृजक हैं, विष्णु पालनहार हैं, तो शिव संहारक हैं। इसके साथ ही विष्णु संतुलन बनाए रखने के लिए भी समय-समय पर अवतार लेते रहते हैं। गरुड़ पुराण में भगवान विष्णु के दस अवतारों का जिक्र है। सतयुग में उन्हें मत्स्य, हयग्रीव, कूर्म, वराह और नरसिंह अवतार लिया तो त्रेता में वामन, परशुराम और श्री राम का, द्वापर में वह श्री कृष्ण रूप में भक्तों के बीच आए। कलयुग में वह कल्कि अवतार लेंगे। वह समय कलयुग और सतयुग के संधि काल का होगा। अभी तो कलयुग की शुरुआत ही हुई है। प्रभु अपने सभी अवतारों में दुष्टों का संहार करते हैं तो अपनी लीलाओं से जीवन जीने का तरीका भी सिखाते हैं। होली का त्यौहार भी कुछ ऐसा ही है, जिसका आरंभ सतयुग में भगवान के नरसिंह अवतार के समय हुआ। क्या है सबसे प्रचलित कथा? ज्योतिषाचार्य कहते हैं, सतयुग में एक अति पराक्रमी दैत्य राजा था हिरण्यकश्यप। हिरण्यकश्यप के भाई हिरण्याक्ष का भगवान विष्णु ने वराह अवतार लेकर वध किया था। इस कारण हिरण्यकश्यप उन्हें दुश्मन मानता था। हिरण्यकश्यप का विवाह कयाधु से हुआ था, जिससे उसे प्रहलाद नामक पुत्र की प्राप्ति हुई। हिरण्यकश्यप ने मन चाहे वरदान के लिए ब्रह्मा की तपस्या शुरू की। इस दौरान देवताओं ने उसकी नगरी पर आक्रमण कर दिया और वहां अपना शासन स्थापित कर लिया। उस समय देवर्षि नारद मुनि ने कयाधु की रक्षा की और अपने आश्रम में स्थान दिया। वहीं पर हिरण्यकश्यप के पुत्र प्रहलाद का जन्म हुआ। देवर्षि नाद देवर्षि नारद मुनि की संगत में रहने के कारण प्रहलाद भगवान विष्णु का भक्त बन गया। उधर कई वर्षों तक तपस्या के बाद हिरण्यकश्यप को ब्रह्मा जी ने दर्शन दिए। हिरण्यकश्यप ने वरदान मांगा कि मेरी मृत्यु मनुष्य या पशु के हाथों से न हो, न किसी अस्त्र से, न किसी शस्त्र से, न दिन में, न रात में, न भवन के बाहर, न ही अंदर, न भूमि, न आकाश में हो मेरी मृत्यु हो। कुल मिलाकर अपनी समझ में उसने अमरता का वरदान मांगा। ब्रह्मा ने उसे यह वरदान दे दिया, किंतु इसके बाद वह निरंकुश हो गया। वह ऋषि मुनियों की हत्या करवाने लगा और स्वयं को भगवान घोषित कर दिया। किंतु स्वयं उसका पुत्र प्रहलाद विष्णु भक्ति में लीन रहता। यह बात हिरण्यकश्यप को पता चली तो वह गुस्से से फट पड़ा। बार बार समझाने के बाद भी प्रहलाद ने जिद नहीं छोड़ी तो उसने उसे मारने का फैसला कर लिया।
हिरण्यकश्यप की एक बहन थी होलिका। होलिका को भी भगवान ब्रह्मा ने एक वरदान मिला था, यह कि उसे अग्नि नहीं जला सकती। हिरण्यकश्यप ने होलिका को कहा कि वह प्रहलाद को अपनी गोद में लेकर अग्नि में बैठ जाए, ताकि प्रहलाद भाग न सके और वह उसी अग्नि में जलकर खाक हो जाए। होलिका ने किया तो ऐसा ही, किंतु वह खुद भस्म हो गई और प्रहलाद बच गया। कहा जाता है कि होलिका के एक वस्त्र में न जलने की शक्तियाँ समाहित थीं, किंतु भगवान विष्णु की कृपा से चली तेज आंधी से वह वस्त्र होलिका से हटकर प्रहलाद के शरीर से लिपट गया था। होलिका के जलने और प्रहलाद के बच जाने पर नगरवासियों ने उत्सव मनाया, जिसे छोटी होली के रूप में भी जानते हैं। इसके बाद जब यह बात फैली तो विष्णु भक्तों ने अगले दिन और भी भव्य तरीके से उत्सव मनाया। होलिका से जुड़ा होने के कारण आगे इस उत्सव का नाम ही होली पड़ गया। उधर हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद के मारने के लिए उसे एक खंबे में बाँध दिया। वह प्रहलाद को मारने ही वाला था कि भगवान विष्णु खंबा फाड़कर नरसिंह अवतार में प्रकट हुए। उन्होंने हिरण्यकश्यप को उसके भवन की चौखट पर ले जाकर संध्या के समय अपनी गोद पर रखकर नाखून से उसका वध कर दिया। इस तरह ब्रह्मा का वरदान भी नहीं टूटा और अताताई का अंत हो गया। भगवान शिव और कामदेव की कथा सबसे प्रचलित कथा सतयुग में होलिका दहन की है, लेकिन बाद के युगों में भी यह उत्सव अलग अलग समय पर मनाया जाता रहा और इससे अन्य कथाएँ भी जुड़ती गईं। होली की एक कहानी कामदेव की भी है। पार्वती शिव से विवाह करने के लिए तपस्या में लीन थीं, लेकिन खुद ध्यान मग्न शिव ने काफ़ी समय तक ध्यान नहीं दिया। ऐसे में कामदेव से रहा नहीं गया और उन्होंने भगवान शिव पर पुष्प बाण चला दिया। ध्यान भंग होने से शिव को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने अपनी तीसरी आंख खोल दी और कामदेव भस्म हो गए। कामदेव के भस्म होने पर उनकी पत्नी रति रोने लगी और कामदेव को जीवित करने की गुहार लगाई। इसके अगले दिन क्रोध शांत होने पर शिव ने कामदेव को पुनर्जीवित कर दिया। माना जाता है कि कामदेव के भस्म होने पर होलिका जलाई जाती है, जो उनके जीवित होने की खुशी में रंगों का त्योहार होली मनाई जाती है।
महाभारत काल की कथा। महाभारत काल यानी द्वापर में युधिष्ठिर को प्रभु श्री कृष्ण ने एक कहानी सुनाई। एक बार श्री राम के पूर्वज रघु के शासन में एक असुर महिला थी। उसे कोई नहीं मार सकता था क्योंकि उसे एक वरदान था। एक दिन गुरु वशिष्ठ ने बताया कि उसे मारा जा सकता है यदि बच्चे अपने हाथों में लकड़ी के छोटे-छोटे टुकड़े लेकर शहर के बाहरी इलाकों के पास चले जाएं और सूखी घास के साथ उनका ढेर लगाकर जला दें, फिर उसके चारों ओर परिक्रमा करें, नृत्य करें, ताली बजाएं, गाना गाएं और नगाड़े बजाएं। फिर ऐसा ही किया गया और वह असुर मारी गई। कहा जाता है इसके बाद से बुराई पर जीत के प्रतीक के रूप में होली मनाई जाती है। पूतना से क्या रिश्ता? होली सबसे अधिक प्रसिद्ध हुई द्वापर युग में, यानी श्री कृष्ण के युग में। पौराणिक कथा के अनुसार कंस को पता चला कि श्री कृष्ण गोकुल में हैं, लेकिन यह नहीं पता था कि कहाँ हैं। इसके बाद उसने पूतना नामक राक्षसी को गोकुल में जन्म लेने वाले सभी बच्चों को मारने को कहा। पूतना वेश बदलकर स्तनपान के बहाने शिशुओं को विषपान करा देती थी, लेकिन श्री कृष्ण ने दुग्धपान करते हुए ही पूतना के प्राण खींच लिए। पूतना के वध पर खुशियां मनाई गईं और यह एक कहानी भी होली से जुड़ गई। होली का क्या है महत्व? हिंदू धर्म के सभी त्योहारों में खुशियां हैं, लेकिन इसके पीछे गंभीर संदेश भी हैं। जैसे दिवाली अधर्म पर धर्म की विजय का प्रतीक है, वैसे ही होली भी इस त्यौहार का स्पष्ट संदेश है कि घमंड अच्छा नहीं होता, ईश्वर से बढ़कर कोई नहीं होता। जो भी विधि के विधान को नहीं मानता उसे कोई बचा नहीं सकता। जैसे होलिका या हिरण्यकश्यप वरदान के बावजूद भी मारे गए। तो दोस्तों, कैसी लगी जानकारी? आशा करता हूँ कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर इसी तरह की जानकारी चाहते हैं तो बने रहिएगा चैनल पर। तो दोस्तों चलता हूँ, मिलता हूँ फिर अगले वीडियो पर। तब तक सभी को राधे राधे, जय जय श्री राम दोस्तों, बाय बाय।